नमस्कार प्यारे साथियों, KAUTILYA CLASSES में आपका हार्दिक स्वागत है। हम कर रहे हैं ramban बुक की प्रश्नोत्तरी और आज ramban बुक की प्रश्नोत्तरी का 43 नंबर चैप्टर है जो कि कैथोड किरण ऑस्किलोस्कोप यानी कि CRO के बारे में देखेंगे। कुछ सवाल PCB और आईसी से संबंधित, आईसी से संबंधित है, उनको भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो ध्यान से देखना है कि CRO होता है क्या है, सीआरटी होता है क्या। इस एक ही लेक्चर में ये पूरा सेशन, ये जो पूरा लेक्चर समाप्त हो जाएगा। इसके बाद एक, अ, ramban बुक का एक अंतिम लेक्चर बचेगा जो कि शुक्रवार को होने वाला। कल उसकी क्लास नहीं होगी, परसों उसकी क्लास होगी शुक्रवार को, और वो अंतिम लेक्चर आपका पूर्ण हो जाएगा। इसी के साथ ramban बुक अपने सॉल्यूशन के अं-, अंतिम कगार पर पहुंच चुका है। तो सभी विद्यार्थी जल्दी से लाइव कनेक्ट हो जाइए, सेशन को शानदार बनाते हैं। इसके सवाल काफी सारे परीक्षा में जो पूछे जाते हैं उनको हम ध्यान से देखते हैं कि परीक्षा में किस प्रकार, अ, सवालों को सोल्व करें। तो सभी विद्यार्थी जल्दी से कनेक्ट हो जाइए। क्लियर है। अब देखो कैथोड किरण ऑस्किलोस्कोप, सबसे पहला क्या हमारे पास CRO। अब CRO के हर एक सवाल को आपको बड़ी ध्यान से देखना है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलो CRO का पहला ही सवाल बनता है कि इसकी फुल फॉर्म बता दीजिए। कुछ भी नहीं, बड़ा आसान सवाल है। CRO फुल फॉर्म TG2 ने पूछा, इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी में पूछा है, पीजीसीएल ने पूछा है कि CRO की फुल फॉर्म क्या है। CRO में सी का मतलब क्या होता है भाई? तो आप कहोगे सी का मतलब होता है सर कैथोड, कैथोड। आर का मतलब क्या होता है? रे। आर का मतलब होता है रे। और ओ का मतलब क्या होता है? तो ओ का मतलब होता है ऑस्किलोस्कोप, स्कोप का मतलब होता है दर्शी। तो cathode ray oscilloscope, cathode ray oscilloscope कौन सा ऑप्शन है? चौथा ऑप्शन। तो हमारे पास फोर्थ ऑप्शन, चौथा ऑप्शन करेक्ट है, D option, cathode ray oscilloscope. अब इस CRO के अंदर एक ट्यूब होती है। CRO में क्या होती है? एक ट्यूब होती है, और उस ट्यूब का नाम क्या होता है? तो आप कहोगे वो कहलाती है सीआरटी। वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है सीआरटी, यानी कि उसे हम कहेंगे कैथोड रे। टी का क्या बन जाएगा? Tube, cathode ray tube. इस ट्यूब में हाई वोल्टेज होता है, हाई वोल्टेज होता है। और ध्यान रखना कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप होता है ना, ये हमारे पास दृश्य के लिए पर काम में लिया जाता है। इसके द्वारा जो हमारे पास वेव उत्पादन हो रही है, उत्पादित वेव का हम यहां पर दर्शित करते हैं। उत-, उत्पादित वे-, तरंग, का दृश्य कहां पर होता है? ऑस्किलोस्कोप। स्कोप का मतलब क्या हो जाता है? दृश्य है, तो उत्पादित तरंग का दृश्य। एक बच्चा कह रहा है सर इलेक्ट्रॉन गन, बिल्कुल इलेक्ट्रॉन गन होती है। इलेक्ट्रॉन गन के अंतर्गत जो हमारे पास यहां पर आएगी वो आएगी, देखो कि कैथोड आएगा भाग, pre accelerating anode, accelerating anode, focused anode, ये सब मिलकर हमारे पास इलेक्ट्रॉन गन का निर्माण करेगी। क्लियर है? चलो अगला सवाल देखते हैं। इस सेशन में सैंतीस सवाल है और सभी सवालों को आपको बड़े ध्यान से देखना है। अगला सवाल है समय आधारित पैमाने पर, सर अभी न्यू बैच में एडमिशन हो जाएगा क्या? किसी भाई को एडमिशन करवाना जयपुर वाला? बिल्कुल जयपुर वाला में शाम वाला बैच में एडमिशन करा दो, कोई टेंशन नहीं है। डीजे लवराज। समय आधारित पैमाने पर किसी विद्युत तरंग के आयाम परिवर्तन को देखने के लिए किस मापक यंत्र को बनाया गया? आयाम परिवर्तन को देखने के लिए आप बताइए किस मापक यंत्र को बनाया गया है? आयाम परिवर्तन देखने के लिए कि भाई उसमें आयाम में क्या परिवर्तन, उसको देखने के लिए किस मापक यंत्र को बनाया गया है? सीआरटी CRO, बताइए। ऊर्जा मीटर आवृत्ति मीटर होना होगा नहीं, तो आप क्योंकि देखने के लिए क्या पूछा है? देखने के लिए, देखने मतलब होता है स्कोप, तो कैथोड रे ऑस्किलोस्कोप। CRO के अंदर आगे की एक स्क्रीन होती है, उस स्क्रीन पर वेव फॉर्म जो जनरेट होती है वो वेव फॉर्म यहां पर दिखाई देती है। यहां पर जो भाग होते हैं, आपने जिसी ने भी CRO देखे होंगे, इस प्रकार ये खंडों में बंटा होता है। ये क्या होता है? खंडों में बंटा होता है। और ये जो खंड होते हैं टाइम के होते हैं इधर वाले, और ये जो खंड होते हैं वो होते हैं वोल्टेज के, यानी कि आयाम। आयाम यहां पर क्या होता है? विभव का होता है, वोल्टेज का होता है आयाम, ठीक है। और यहां वेव जनरेट होती है। तो इसमें दो मेन स्विच होते हैं जिसे हम कहते हैं टाइम पर डिवीजन। टाइम पर डिवीजन भी होता है और वोल्ट पर डिवीजन भी होता है। यदि मान लो एक खंड के अंदर वोल्टेज ज्यादा डालना है तो वोल्ट पर डिवीजन को परिवर्तन करना है, कम या ज्यादा करना हो तो। एक खंड के अंदर टाइम को कम या ज्यादा करना है तो टाइम पर डिवीजन को परिवर्तन करना होता है। करंट पर डिवीजन, धारा पर डिवीजन नहीं होता है, यानी आयाम धारा को कभी भी निरूपित नहीं करेगा। यहां पर जो आयाम है वो धारा को निरूपित नहीं करेगा, ये ध्यान रखना, नहीं करता है, ठीक है। चलो तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट। अगले ऑप्शन वहां चले तीसरे में, कैथोड किरण दोलनदर्शी यानी कि CRO, कैथोड किरण दोलनदर्शी ने ऑस्किलोस्कोप का हृदय क्या है? बताइए इसका हृदय क्या होता है? कैथोड किरण दोलनदर्शी का हृदय क्या है? CRO का हार्ट हृदय क्या है? तो आप कहोगे सर CRO का जो हृदय है वो सीआरटी है।
कैथोड रे ट्यूब, CRO के अंदर एक ट्यूब होती है जिसे हम सीआरटी कहते हैं, और सीआरटी है जो इसका हृदय कहलाएगी। सीआरटी होगी जो क्या कहलाएगी, इसका हृदय कहलाएगी, ये ध्यान रखना। तो हृदय क्या होगा भाई इसका? सीआरटी है जो इसका हृदय होगा। कैथोड किरण नलिका, ट्यूब, ट्यूब यानी नलिका। ये हमारे पास दो है जो कि इसका क्षैतिज पर होता है, मतलब हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट, और ये वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट होती है। Horizontal vertical plate, horizontal deflection plate और वर्टिकल जो प्लेट्स होती हैं, इनकी सहायता से इलेक्ट्रॉनों की बम्बार्डमेंट स्क्रीन के ऊपर होती है, जो कि स्क्रीन के ऊपर फॉस्फोरस वगैरह का लेप होता है और वहां पर वो चमक पैदा करती है। चौथा, अब देखो ध्यान से हर एक सवाल को। एक CRO की एक्स प्लेट किसके द्वारा सिंचित की जाती है? कौन सी प्लेट के बारे में बात हो रही है? X plate. अब यहां पर आपको आराम से एक बात समझनी है कि जो CRO में प्लेट हमारे पास दो होती है, एक होती है एक्स प्लेट और एक होती है वाई प्लेट। एक्स प्लेट होती है वो क्षैतिज कहलाएगी यानी हॉरिजॉन्टल, और ये कहलाएगी ऊर्ध्वाधर। ठीक है, अब इन्होंने कहा CRO की एक्स प्लेट किसके द्वारा सिंचित की जाती है? Sawtooth wave, square wave, sinusoidal wave, triangular wave, या तो सी या डी। अब देखो यहां पर क्या होता है कि CRO की बीम को विक्षेपित करने के लिए यहां पर साटूथ वेव का प्रयोग किया जाता है। तो साटूथ वेव का उपयोग करेंगे। कौन सी वेव का करेंगे? साटूथ। साटूथ होती कैसी है? जो आरीदंत होती है ना, आरीदंत, वो साटूथ होती है। इस वेव का उपयोग करते हैं। वेव हमारे पास यही चार प्रकार के होते हैं, साटूथ, स्क्वायर, ट्रायंगुलर और साइनुसोडल वेव। वहां पर आपके इस प्रकार आयताकार या रेक्टेंगुलर प्रकार की वेव नहीं होती है। परीक्षा में सवाल आया था रेक्टेंगुलर होती है क्या वेव, तो आप देखना वो वेव नहीं होती है। तो साटूथ वेव, इसका ध्यान रखना, ठीक है। अगला है पांचवा क्वेश्चन, ध्यान से देखना भाई पांचवा क्वेश्चन को। एक सीआरटी स्क्रीन पर किसकी परत चढ़ी होती है? सवाल क्या पूछा गया है कि एक सीआरटी स्क्रीन होती है, सीआरटी मतलब cathode ray tube, CRT screen पर किसकी परत चढ़ी होती है? बताओ उसके ऊपर परत किसकी चढ़ाई जाती है? सोडियम की, कैल्शियम की, फास्फोरस की, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, जस्ता की। ये तो मैंने थोड़ी देर पहले ही बता दिया था नाम। उसके ऊपर परत कौन सी होती है? फास्फोरस की। परत कौन सी होगी? फास्फोरस की।
स्क्रीन के ऊपर फॉस्फोरस की परत चढ़ी होती है, जहां पर क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन की बम्बार्डमेंट होती है, इलेक्ट्रॉन पुंज के रूप में उत्पन्न होता है और उस फॉस्फोरस को लेप करने से ये हमारे पास चमकदार बन जाती है। क्या बन जाएगी? चमकदार बन जाएगी। क्लियर है? बहुत सही चल रहा है सबको, बिल्कुल सबका आंसर तो पूछो मत, सबको CRO CRO पूरा आता है। ओहो, अगला सवाल देखिए, छठा सवाल, जिस सिग्नल को देखना हो वह CRO के किस टर्मिनल पर लगाया जाता है? मान लो आपको किसी सिग्नल को देखना है, वो CRO के किस टर्मिनल पर लगाया जाएगा? ए क्षैतिज टर्मिनल, जेड एक्स टर्मिनल, ये तो टर्मिनल होता ही नहीं, काट दो। ऊर्ध्वाधर टर्मिनल होता है। बाह्य सिंक टर्मिनल, बाह्य सिंक टर्मिनल, सिंक टर्मिनल क्या होता है? जो उत्सर्जक टर्मिनल जिसके अंदर होता है, सिंक टर्मिनल क्या है? अब आपके पास बच्चे दो ऑप्शन, क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर। पूछा जिस संकेत को देखना हो वह किस टर्मिनल के ऊपर लगाया जाता है? बताइए भाई ध्यान से। बच्चे सब सी दे रहे हैं, ओहो कुछ ए दे रहे हैं, सी दे रहे हैं, दो ही ऑप्शन दिए उसी में तुम गोल गोल क्यों घूम रहे हो? वर्टिकल टर्मिनल बिल्कुल सही है, वर्टिकल टर्मिनल पर लगाया जाता है। क्षैतिज टर्मिनल के साथ में टाइम डिले का प्रयोग किया जाएगा। वर्टिकल में तुरंत इनपुट आ जाता है, टाइम डिले के सॉरी वर्टिकल में तुरंत इनपुट आ जाता है, तो वर्टिकल में हमारे पास क्या होता है, टाइम डिले का प्रयोग करने पड़ते हैं, जिसके लिए सिग्नल को रोकने के लिए। चलो, तो हमारे पास वर्टिकल टर्मिनल से सिग्नल को देखने के लिए काम में लिया जाता है। CRO के पर्दे पर दो पूर्ण संकेत चक्कर दिखाई पड़ेंगे, तब परस्पर जनित्र। कई बच्चों ने तो अभी तक CRO नहीं देखा होगा, मैं थोड़ा सा दो मिनट का टाइम लेके CRO समझाता हूं, आप ध्यान से देखना भाई, नहीं तो आप क्या है कि जब CRO ही नहीं देखा है तो समझने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी। मैं थोड़ा सा CRO आपको ध्यान से समझाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको CRO दिखाता हूँ। बहुत बच्चे कॉलेज तो गए नहीं तुम <laughs> तो ऐसे फिर होगा कि कॉलेज गए नहीं है, कॉलेज गए नहीं। देखो ध्यान से, हाँ जा भाई थोड़ा एचडी हो जा। ये इस प्रकार का CRO होता है जो आपके सामने अभी दिखी दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर मैं एक एक चीज समझा रहा हूँ, ध्यान से देखो। ये होती है स्क्रीन, ये हमारे पास प्लेट होती है वो होती है एक्स प्लेट, ये प्लेट होती है वो होती है वाई प्लेट। और यहाँ पर हमारे पास क्या होते हैं, डिवीजन होते हैं, जो कि एक तो होता है वोल्ट पर डिवीजन और ये वोल्ट पर डिवीजन और टाइम पर डिवीजन। ये भी वोल्ट पर डिवीजन है, ये चैनल फर्स्ट के लिए है, ये चैनल सेकंड, यानी दो चैनल को एक साथ जोड़ने या घटाने के लिए भी CRO का प्रयोग किया जा सकता है। ये हमारे पास क्या होता है, टाइम पर डिवीजन होता है। इसके अलावा यहाँ पर देखो इंटेंसिटी चेंज करने के लिए भी होता है, फोकस परिवर्तन करने के लिए भी इसको काम लिया जाता है। यहाँ पर वाई पोजीशन को भी चेंज किया जा सकता है, टाइम डिवीजन के द्वारा एक्स पोजीशन है और वोल्ट पर डिवीजन के द्वारा वाई पोजीशन को चेंज करने के लिए भी काम में लिया जाता है। ठीक है, तो ये इस प्रकार का सीआर होता है और ये मेन स्क्रीन होती है जिसके ऊपर फॉस्फोरस का लेप होता है। आप जब इसको ऑन करते हो तो आप देखते हो यहाँ पर एक डॉट बना होता है, बिंदु, यानी कि यहाँ पर दोनों तरफ से जब डीसी प्रदान की जाती है तो एक बिंदु बनता है। जब दोनों तरफ से एसी प्रदान की जाती है, यदि X plate AC, Y plate AC, जब दोनों एसी आ जाती है तो यहाँ पर लिसाजियस पैटर्न बनता है। लिसाजियस पैटर्न, लिसाजियस पैटर्न का निर्माण होता है। दोनों तरफ से डीसी आने पर केवल क्या होता है, डॉट का निर्माण होता है। इस प्रकार की बहुत सारी कंडीशन इसके अंतर्गत होती है। चलो मैं कुछ इसमें और समझाता हूं नई चीजें, वो ध्यान से देखना पड़े, ठीक है। मैं कुछ और समझाता हूं। अब देखो CRO का मैं ब्लॉक डायग्राम बता देता हूं ताकि आपको थोड़ा सा, एक मिनट पहले तो ये डायग्राम को और क्लियर करते हैं। ये तो डायग्राम आपके सामने है, ये ब्लॉक डायग्राम आ गया भाई, ब्लॉक डायग्राम ये रहा, इसको ये रहा। चलो ये देखना, ये हमारे पास है यहाँ पर ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। तो अब देखना ध्यान से, वर्टिकल प्लेट के साथ वो टाइम डिले वर्टिकल प्लेट के साथ लगता है, ठीक है ना। यदि हॉरिजॉन्टल लगाया देख लेना एक बार, चेक कर लेना पिछला। अब यहां पर क्या है समझना ध्यान से कि आपके पास ये होती है CRO पूरा, ये CRO का भाग है, इसके अंदर होता है इलेक्ट्रॉन गन, और इलेक्ट्रॉन गन में क्या क्या होता है वो मैं अलग से बताऊंगा, जिसमें कैथोड होगा जहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, फिर वहां से प्री एक्सेलरेटिंग प्री एक्सेलरेटिंग एनोड होगा जो उसको आगे भेजेंगे, मतलब एक्सेलरेशन करके त्वरण करके, फिर उसको फोकसिंग एनोड के द्वारा एक स्क्रीन के ऊपर बम्बार्डमेंट करने के लिए भेजा जाता है। जो स्क्रीन के ऊपर जो भी आपके वेव फॉर्म बनेगी इसके लिए एक्स प्लेट और वाई प्लेट ये जिम्मेदार होती है। यहां से इनपुट सिग्नल दोगे, सबसे पहले होगा वर्टिकल एम्पलीफायर। वर्टिकल एम्पलीफायर होते ही यहाँ आउटपुट इनपुट वर्टिकल एम्पलीफायर में तो तुरंत ही आ जाएगा, बट हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर में अभी तक इनपुट आया नहीं। जब दोनों एक साथ बम्बार्डमेंट होगा तभी तो वेव फॉर्म बनेगी। इस कारण क्या होता है कि यहां पर पहले ट्रिगरिंग सर्किट लगाएंगे। ट्रिगरिंग सर्किट मैंने कल ही आपको समझाया था। ट्रिगरिंग सर्किट उस सर्किट को कहते हैं जैसे मान लो आप नींद में जागे हो और आप क्या क्या खुलती नहीं है, जैसे चाय पी तो आप एकदम एक्टिव हो जाते हो ना, और जो खैनी दबाते हैं वो खैनी दबाने के बाद जैसे एक्टिव हो जाते हैं वही ट्रिगरिंग है, ये समझ लीजिए। तो वो है ट्रिगरिंग। तो यानी कि सर्किट को क्या कर दिया है, तुरंत इसको एक्टिव करने के लिए जो पल्स जनरेट दी जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, ट्रिगरिंग कहते हैं। उसके बाद आता है time based generator. Time based generator है वो एसी उत्पन्न करने के लिए इस प्रकार बनाया जाता है ना, वो टाइम बेस्ड जनरेटर कहलाता है। फिर आ जाता है हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर, यानी कि मान लो आपके पास इस प्रकार कितनी छोटी छोटी दिख नहीं रही है, तो हॉरिजॉन्टली एम्पलीफाई करने के लिए हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर का काम लिया जाता है। फिर हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट आ जाती है, इस प्लेट का नाम होता है एक्स प्लेट और इस प्लेट का नाम हो जाता है वाई प्लेट। फिर एक्स प्लेट और वाई प्लेट से इलेक्ट्रॉन एक साथ इलेक्ट्रॉन बीम के सहायता से ये फॉस्फोरस स्क्रीन है उसके ऊपर गिरती है, और ये जो बिंदु जो वो शो करता है ना उसका नाम क्या होता है, लुमिनेंस स्पॉट, यानी कि प्रदीप्ति बिंदु, प्रदीप्ति बिंदु लुमिनेंस स्पॉट होता है। क्लियर है, ये ध्यान रखना। तो यहां पर जो एचवी सप्लाई होती है सीआरटी कैथोड रे ट्यूब को दी जाती है और बाकी सर्किट को लो वोल्टेज सप्लाई दी जाती है। सीआरटी के अंदर हाई वोल्टेज होता है, दस हजार वोल्ट तक हो जाता है सीआरटी के अंदर। टीवी के अंदर सीआरटी लगती थी तो टीवी को बंद करते तुरंत सीआरटी के हाथ नहीं लगाते थे, उसमें समय लेते थे क्योंकि उस समय उसमें वोल्टेज बहुत ज्यादा होता था। और जो लो वोल्टेज सप्लाई है ये हमारे पास बाकी सर्किट के अंतर्गत दी जाती है। चलो ये तो मैंने बेसिक बेसिक बातें बता दी ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो सोल्व करने में। अब आ जाओ अपने लाइन पे, क्लियर है सर जी? मैंने नेवी ट्रेडमैन का क्या भाई प्रकाश कुमार का कमेंट रोको और शो करो। सर जी मैंने नेवी ट्रेडमैन का क्लास कब से चालू हो जाएगा मुझे बताइए, मेरे भाई क्लास खरीदना है, मैं आपको यूपीटीसीएल कोर्स लिए हैं। आसाम से चालू हो जाए, शो करा दो ना, आसाम से चालू हो जाएगा भाई, ठीक है। नेवी ट्रेड्समैन का आसाम से चालू हो जाएगा। रिकॉर्डेड क्लास, लाइव क्लास नहीं है नरेंद्र कुमार, रिकॉर्डेड क्लास है भाई, ट्रेड्समैन की रिकॉर्डेड क्लास, ठीक है। सी ओहो CRO, CRO के पर्दे पर दो पूर्ण संकेत चक्र दिखाई दे पड़ेंगे, पूर्ण संकेत चक्र दिखाई पड़ेंगे। जब पथ जनित यानी स्वीप जनरेटर का समय काल कितना होगा बताइए कि वहां पर आपको स्वीप जनरेटर का टाइम पीरियड कितना होगा जब आपको पर्दे पर दो पूर्ण संकेत चक्र दिखाई देंगे। पूर्ण संकेत दो बनेंगे तो संकेत काल को क्या हो जाएगा, दुगुना हो जाएगा, और एक दिखाई देता तो उसके बराबर होता, तीन दिखाई देता तिगुना होता, आधा दिखाई देता आधा होता। तो संकेत काल का दुगुना हो जाएगा तो दो पूर्ण संकेत दिखेंगे, संकेत काल का आधा होता तो आधा चक्र दिखाई देता। सिंपल लॉजिक है, ठीक है। अगला है सवाल बड़ा आसान, तीस वोल्ट की आईपी क्षमता वाले किसी CRO का उपयोग 250 वोल्ट डीसी मापने के लिए उपयुक्त निम्नतम मापी की जांच की जाती है। तो देखो कि यहां पर 30 वोल्ट की इनपुट क्षमता है, किसी CRO का उपयोग 250 वोल्ट डीसी मापने के लिए उपयुक्त निम्नतम मापी की जांच की जाती है, यहां पर कौन सी मापी की जांच की जाती है? देखो जनरली यहां पर जो केबल होती है उसे प्रोक्स, प्रोक्स कहते हैं, क्या कहते हैं, इसी प्रकार नाम है, प्रोब, सॉरी प्रोक्स नहीं, इसको केबल को कहते हैं, जो यहां पर फंक्शन जनरेटर को, आप कहोगे ये और नया नाम आ गया, फंक्शन जनरेटर को CRO से जोड़ने के लिए जो लगाई जाती है उसे हम क्या कहते हैं, प्रोब कहते हैं। अब ये जो प्रोब होती है इस ये दो प्रकार की होती है, एक होती है वन गुणा, एक होती है दस इंटू, यानी कि इनपुट जो दोगे वही आउटपुट में प्रदान करेगा, तो एक गुणा होगा, और दस गुणा इनपुट आपने दिया पांच वोल्ट, आगे पचास वोल्ट शो करवा देगा, तो ये हो जाएगा दस गुणा। तो एक गुणा और दस गुणा सबसे ज्यादा इन्हीं को यूज किया जाता है, और सबसे इनमें भी सबसे ज्यादा दस गुणा यूज होता है। सौ गुणा हजार गुणा दोनों अपने स्पेशल काम के लिए, स्पेशल पर्पज के लिए काम में लिए जाते हैं। अब देखो तीस वोल्ट है, क्या कराना है, दो सौ पचास वोल्ट कराना है, तो तीस को तीस है तो आउटपुट तीस आएगा, दस से गुणा करवा दोगे तो कितना हो जाएगा तीन सौ वोल्ट, तो दो सौ पचास वोल्ट आ जाएगा। तो गुणा कौन सी केबल लेनी पड़ेगी, दस। इससे पहले गुणा आठ गुणा सात कोई केबल नहीं होती है, एक गुणा दस गुणा सौ गुणा हजार गुणा यही केबल होती है, जो मोस्टली हम दस गुणा ही केबल काम में लेते हैं, ये ध्यान रखना। वो कह रहा है कि पोस्टमैन में जीडीएस में सिलेक्शन होता तो बढ़िया है कि इलेक्शन में बढ़िया है? इलेक्शन में जीडीएस की तुलना में इलेक्शन बढ़िया है। CRO का उपयोग किस सीमा तक की आवृत्तियों को मापने के लिए किया जाता है? CRO का उपयोग कौन सी सीमा तक मापोगे? CRO कहेगा भाई हम उच्च आवृत्तियों को मापते हैं, mega hertz, kilo hertz, hertz, giga hertz, giga hertz मापेंगे। CRO का प्रयोग किसमें करेंगे? गीगा हर्ट्ज तक मापने के लिए करेंगे। सर नेवी ट्रेड्समैन की तैयारी करें या पूरा फोकस जेवीएनएल भर्ती पर दें? देखो कि अभी जिस प्रकार का सिलेबस है, ऑनलाइन परीक्षा होगी तो नेवी ट्रेड्समैन का किया हुआ वहां पर नॉन टेक्निकल में काम आ जाएगा, क्योंकि सेम का सेम ही आ रहा है। मैं तो आपको वैसे ही पढ़नी पड़ रही है, जीके और साइंस भी आपको पढ़नी पड़ रही है। बात इंग्लिश और रीजनिंग की है तो इंग्लिश आपको वैसे ही ज्यादा पढ़ने माथा फोड़ी करने की जरूरत नहीं, समझ में कम आती है और रीजनिंग आसान है, तो पढ़ लीजिए। ट्रेड्समैन का जो आया है आपके पास अभी है उसके ऊपर ज्यादा फोकस कीजिएगा, और जो आने वाला है उसके ऊपर समय जरूर दीजिएगा, क्योंकि सपना है, सपना पूरा करने के लिए समय देना है। तो तीन घंटे डेली थ्योरी तो पढ़ना मिनिमम है, आप किसी भी साइड में कोई भी तैयारी करें तीन घंटा थ्योरी तो मिनिमम से मिनिमम पढ़ें अपने खुद से, सेल्फ से। तीन घंटा आपको टाइम उसको देना ही पड़ता है, और उसके अलावा आप ट्रेड्समैन की तैयारी कीजिए, बढ़िया बात है। ट्रेड्समैन वीडियो डाउनलोड का ऑप्शन होगा नहीं, वो डाउनलोड नहीं होगा, क्योंकि हमने देखो बहुत ही कम कीमत पर दिया है, तो उसमें डाउनलोड का ऑप्शन दे नहीं पाएंगे, इतने सर्वर के चार्ज वगैरह काफी ज्यादा हो जाते हैं, फिर वो हमारी नहीं बैठता है, इसलिए ये ठीक है ना भाई।
चलो वन गीगाहर्ट्ज। अगला देखो, CRO में ज्यादातर एक्वाडोग कोटिंग का प्रयोग किया जाता है। CRO में एक्वाडोग कोटिंग कहां के लिए काम में ली जाती है? अतिरिक्त उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों को अवशोषित करने के लिए, बिल्कुल ज्यादा जो अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन है उसको अवशोषित करने के लिए कौन सी कोटिंग होती है? एक्वाडोग कोटिंग काम होती है। पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। नमी वहां पर है नहीं, इस प्रकार नमी का कोई केस नहीं है, तो नमी के लिए कोई लेना देना नहीं हुआ। उत्सर्जित किरणों को अवशोषित, उत्सर्जित किरणों को तो अवशोषित करता है, लेकिन कौन सी? जो अतिरिक्त किरणें होती है। ये आधी बात हो गई। किरणों को अवशोषित उत्सर्जित, उत्सर्जित नहीं करता है, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन अवशोषित करता है, ये खुद उत्सर्जित कभी भी नहीं करता, खुद तो अवशोषित करता है, ठीक है। CRO में ट्रिगर लेवल नॉब का कार्य क्या है? CRO में जो ट्रिगर लेवल है उसका कार्य क्या होता है? नॉब का मतलब जो बटन या जो स्विच लगा होता है जिसको जो ट्रिगरिंग करने के लिए काम में लिया जाता है। तो यही पूछा गया है कि CRO में ट्रिगर लेवल नॉब का कार्य क्या होता है। तो आप कहोगे इसका कार्य होता है ट्रिगरिंग प्रदान करना, यानी ऐसा एक इनपुट सिग्नल प्रदान करना जिससे कि CRO एक्टिव हो जाए, यही ट्रिगरिंग का कार्य होता है। मैं आपको बार बार ट्रिगरिंग की परिभाषा सिंपल भाषा में समझा रहा हूं। जैसे आप उठते हो, चाय पीते हो, आप एक्टिव हो जाते हो ना, तो इसका मतलब अब आप सुचारू रूप से बाकी के दिन के कार्य करना प्रारंभ कर देंगे, तो वो आपके ट्रिगरिंग है, समझ रहे हैं। तो चलो, टाइम बेस की अवधि को बदलना नहीं, अवधि नहीं बदलते, अवधि बदलने के लिए टाइम बेस जनरेटर चाहिए। ट्रेस की तीव्रता को नियंत्रित करना, तीव्रता को नियंत्रित करने के लिए वहां एक इंटेंशन है जो वो चाहिए, या ब्राइटनेस का स्ट्रेस होता है, इंटेंसिटी, इंटेंसिटी करके होता है, तो वो तीव्रता को नियंत्रित करेगा। टाइम बेस की स्वीप गति को बदलना, इसके लिए स्वीप गति को बदलने फोकस वगैरह काम में लेना पड़ेगा। चुने गए चैनल के क्षेत्र इसको में स्थिर प्रदर्शन प्राप्त करने के लिए आवश्यक इनपुट सिग्नल के स्तर को बदलना, आवश्यक इनपुट सिग्नल के स्तर को बदलना ही ट्रिगरिंग कहलाएगी। तो ऑप्शन कौन सा हो गया है? डी, इनपुट लेवल, बिल्कुल। सर प्लीज बता दो ना, कभी न्यू बैच एडमिशन हो जाएगा क्या? ऊपर देना भाई, न्यू ऊपर ऊपर ऊपर, हाँ हो जाएगा क्या? किसी भाई का एडमिशन कराना से प्रॉब्लम। जयपुर वाला मैंने बता दिया ना, डीजे लो तुम्हारा नाम लेके, तुम क्या है तुम्हारा, मुझे लगता है केवल वीडियो वीडियो चालू किया, आपका ऑडियो बंद है, यहाँ पीछे कहीं आप भी ट्रिगरिंग लेने के लिए चाय वाय पीने के लिए चले गए थे। मैंने आपका नाम लेके बता दिया, बिल्कुल आप जयपुर वाले में एडमिशन करा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और वहाँ पर आज तो मेरी यहाँ जोधपुर क्लास है, कल मेरी ही क्लास है जयपुर के सेंटर पर, तो कोई चिंता वाले मामला है ही नहीं।
चलो अगला, एक CRO में स्क्रीन में 10 मिली सेकेंड के स्वीप समय के साथ अनुमानित आरादंत आवृत्ति यानी कि साटूथ फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? CRO में स्क्रीन में 10 मिली सेकेंड के स्वीप समय के साथ, 10 मिली सेकेंड के स्वीप समय के साथ अनुमानित आरादंत आवृत्ति यानी साटूथ वेव फ्रिक्वेंसी कितनी हो गया? हमें दिया है 10 मिली सेकेंड, 10 मिली सेकेंड है तो यहां से आप देख लीजिए आवृत्ति कितनी हो जाएगी। एफ बराबर क्या हो जाएगा वन अपॉन टी, तो एक बटा दस मिली और मिली ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा हजार, हजार बटा दस कैंसिल हो गए, बराबर क्या आ गया हंड्रेड हर्ज। तो आंसर इसका तो सौ हर्ज आना चाहिए, क्योंकि ये आपको क्या कह रहा है, आवर्तकाल दिया, आवृत्ति पूछा, दस मिली है, दस मिली, मिली ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा किलो हजार, ये रहा हजार, सौ हर्ज आ जाएगा। सी ऑप्शन कोई टेंशन नहीं है। अगला, CRO का इनपुट प्रतिरोध कितना होता है? कैथोड रे ऑसिलोस्कोप यानी कि CRO, उसका इनपुट प्रतिरोध कितना होता है? दस ओम, पचास ओम, दस मेगा ओम, पांच किलो ओम। CRO का इनपुट प्रतिरोध दस मेगा ओम होता है क्या भाई बताइए, यस और नो? सॉरी जल्दी बताइए। छह मार्च के इसरो पेपर है, बढ़िया बात है सर, कंफ्यूजन है अब भाई रोको ना। डिप्लोमा और सेमेस्टर के एग्जाम मार्च में है, यूपीपीसीएल का कोई अपडेट नहीं, इस स्थिति में किस तरह की स्टडी करें उचित है? मार्च में है और सेमेस्टर एग्जाम, तो सेमेस्टर का एग्जाम तो दीजिए ना भाई, और वो सेमेस्टर एग्जाम वहाँ काम ही आएंगे, कोई दिक्कत है नहीं। और साथ साथ में यूपीपीसीएल की कर रहे हो तो दो तीन घंटे टाइम दे दो ना उसको, थ्योरी को और कंप्यूटर को दो तीन घंटे का टाइम दे दो, दो घंटे थ्योरी दे दो, एक घंटे कंप्यूटर दे दो, लगातार कनेक्ट रहोगे, जब भी डेट आएगी तो आप सीधा बाउंस मारेंगे, नहीं तो क्या होगा एकदम से दब जाएंगे, ओहो मैरिज छूट गई, पढ़ाई छूट गई। ना ना, दो तीन घंटे दो, बाकी का कोई काम करो। मैं तो कितने भी टेक्निकल वाले हैं, किसी की भी तैयारी करें, मिनिमम तीन घंटा अपनी इस भर्तियों के लिए रखिए, बाकी टाइम दूसरी भर्ती के लिए दीजिए, दूसरी क्लास के लिए दीजिए, नॉन टेक के लिए दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेक्निकल के लिए तीन घंटे रखना जरूरी है। क्या सर हम तो तीन ही घंटे पढ़ते हैं, अब यही इधर दे देंगे तो उधर क्या पढ़ेंगे? <laughs> तो दस मेगा ओम होगा भाई, पांच मेगा ओम नहीं, दस मेगा ओम है जो इनपुट प्रतिरोध अति उच्च होता है, जो लगभग कितना होगा दस मेगा ओम।
एक CRO का स्वीप जनरेटर निम्नलिखित में से किसके उत्पादन के लिए प्रयुक्त होता है? CRO का स्वीप जनरेटर किसके उत्पादन के लिए प्रयुक्त होता है? स्वीप जनरेटर यानी कि जो स्वीप करेगा, जनरेट करेगा इलेक्ट्रॉन बीम के ऊर्ध्वाधर विक्षेप में आरदंती वोल्टेज के लिए, या क्षैतिज विक्षेप, ऊर्ध्वाधर विक्षेप में नहीं होता ये, इलेक्ट्रॉन बीम का तो ठीक है, क्षैतिज विक्षेप में आरदंती वोल्टेज के लिए, जय वक्री नहीं, आरदंती, वो तो आरदंती का तो हमने पहले वाले में बता दिया था, आरदंती वोल्टेज के लिए होता है, लेकिन होता कौन से में? क्षैतिज विक्षेप। ये सवाल पहले पूछा गया था, आरादंती में इलेक्ट्रॉन बीम का कौन सा होता था, आपने वहां एक्स प्लेट किया था, आरादंती में कौन सा किया था? एक्स प्लेट, वही ये सवाल वापस आया है। कैथोड किरण दोलन दर्शी ऑस्किलोस्कोप की सहनशीलता, सेंसिटिविटी क्या है? बताइए भाई, इसकी सहनशीलता क्या रहेगी? क्षैतिज एम्पलीफायर के बढ़त के व्युत्क्रमानुपाती होती है या ऊर्ध्व एम्पलीफायर के बढ़त के व्युत्क्रमानुपाती होती है, या ऊर्ध्वाधर एम्पलीफायर के बढ़त के समानुपाती है, क्षैतिज के बढ़त के समानुपाती है। पहली बात ध्यान रखना कि यहाँ पर जो सहनशीलता होती है तो आप देखोगे कि कैथोड किरण में यानी इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही इनपुट में चेंज होगा आप चाहते हैं आउटपुट में तुरंत ही परिवर्तन हो, और जिस प्रकार का इनपुट में परिवर्तन हो वैसा ही आउटपुट में परिवर्तन हो, उल्टा तो होना नहीं चाहिए। तो सहनशीलता कभी भी हम व्युत्क्रमानुपाती नहीं होगी, समानुपाती होगी। और ये हमारे पास किस पर डिपेंड करेगी? क्षैतिज एम्पलीफायर पर। तो क्षैतिज एम्पलीफायर के बढ़त के समानुपाती, जैसे जैसे क्षैतिज एम्पलीफायर का मान बढ़ेगा तो दोलन दृष्टि की सेंसिटिविटी भी हमारे पास बढ़ जाएगी। ठीक है, एक और एक मिनट, एक मिनट छोड़ो सर, हमारे टाटा प्रोजेक्ट में 200 केवीए का ट्रांसफार्मर लगाए, लेकिन छह महीने बाद उसका H T bush R side blast हो गया, क्या कारण हो सकता है मुझे क्या पता। अब इसमें H T bush right side का ब्लास्ट हो गया है तो आपने बुश वगैरह चेंज नहीं किए होंगे, या फिर ब्लास्ट का कारण ये भी हो जाता ना, जो आपके सिलिका जेल के कारण भी यदि मान लो उसकी नमी बराबर बरकरार, नमी भी अंदर चली गई है तो वो भी चालकता में आ जाएगी, इसके कारण भी फ्लैश पॉइंट जल्दी आ जाता है। ब्लास्ट होने का मतलब है फ्लैश पॉइंट 140 डिग्री से गिरकर नीचे आना, 100 डिग्री तक वो तापमान तक गर्म होता है और फ्लैश पॉइंट आपका उसका 100 डिग्री तक पहुंच गया होगा किसी कमियों के कारण, तो ये ब्लास्ट होगा। इसके अलावा और दूसरा ब्लास्ट करवाने के कारण जो योगदान होगा वो रिले का होगा, रिले ने प्रॉपर कार्य नहीं किया होगा, बकोज रिले ने।
CRO में स्टेप जनरेटर सिग्नल को वर्टिकल इनपुट सिग्नल के साथ तुल्यांक के में बलपूर्वक चलाना, चलाया जाना चाहिए ताकि, बताइए, CRO में स्टेप जनरेटर सिग्नल को वर्टिकल इनपुट सिग्नल के साथ तुल्यात्मक में बलपूर्वक चलाया जाना चाहिए ताकि क्या हो, रिवोल्यूशन बढ़ाया जा सके, उच्च इनपुट मिल सके, स्टेशनरी डिस्प्ले प्रस्तुत किया जा सके, स्टेशनरी डिस्प्ले प्रस्तुत किया जा सके, यानी एक स्थायी डिस्प्ले प्रस्तुत किया जा सके, इसलिए तुल्यात्मक बलपूर्वक इसको वर्टिकल के साथ सिग्नल को चलाया जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। ओहो, अब थोड़ी सी नई चीज आ गई है, कुछ बात नहीं, थोड़े से नई चीज है, PCB आई रही है। हाँ भाई, CRO में फॉस्फेट के एक निश्चित क्षेत्र को उत्तेजित करने के लिए एक बीम द्वारा लगाए जाने वाले समय को किस नियंत्रण से एडजस्ट किया जाता है? कौन से नियंत्रण के द्वारा एडजस्ट किया जाएगा? गेन कंडीशन, बाउंड्री कंडीशन, समय विभाजन, स्वीप। अब देखो, निश्चित क्षेत्र उत्तेजित करने के लिए बीम द्वारा लगाए जाने वाले समय को, समय को नियंत्रित करने के लिए मैंने क्या बताया था भाई, ये होगा टाइम पर डिवीजन, और ये रहा समय बटा विभाजन, टाइम पर डिवीजन ही होता है ये, समय बटा विभाजन। सर हेल्पर के पेपर की सीरीज चलाओगे क्या? देखो एक सीरीज चलाएंगे, हेल्पर के पेपर की सीरीज चलाएंगे, बिल्कुल एक अच्छी सीरीज चलानी है तो निश्चित रूप से चलाएंगे, कोई चिंता वाले मामला ही नहीं है, ठीक है ना, निश्चित रूप से चलाएंगे, पूरी सीरीज चलाएंगे। चलो ठीक है, अगला सवाल, PCB का क्या अर्थ है? आपसे यह पूछा गया था PCB का क्या अर्थ है, ध्यान से देखना भाई। Plug circuit board, power circuit board, printed circuit board, plain circuit board. PCB का क्या अर्थ होगा? Plug circuit, power circuit, printed circuit या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। PCB होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, यानी कि आपने देखा होगा ना, रेडियो वगैरह कभी खोला होगा तो उसमें एक प्लेट लगी होती है, उसमें तांबे के तार इधर उधर उस प्लेट में इधर उधर निकले हैं, वो इसलिए लगाए जाते हैं कि पूरा तारों का जाल नहीं बने हैं, इसलिए आप इस प्रकार का एक प्लेट को काम लेते हैं जिसके ऊपर सर्किट प्रिंट हो जाए, यानी कि धारा का प्रवाह सर्किट के अंदर से हो जाए और कोई भी तारों का जाल नहीं हो। डायोड लगा दो, ट्रांजिस्टर लगा दो, कैपेसिटर लगा दो, वहीं पर कनेक्ट कर दो और कोई जाल नहीं बने, सिंपल वे में कार्य हो जाए, इसलिए इसका काम लिया जाता है, वो होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। क्लियर है? चलो अगला सवाल, PCB तैयार करते समय एक कॉपर की परत युक्त बोर्ड पर सर्किट पैटर्न एक प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं बताइए भाई, उस प्रक्रिया क्या कहते हैं? जब वहां पर देखते हैं पहले प्लेट होती है ना, उसमें सब जगह कॉपर पूरा होता है, वहां पर क्या होता है एक टेप होती है ब्लैक कलर की, जिसमें इस प्रकार का उसका नेचर होता है, वो डाइल्यूट नहीं होने देती है, वो उसके जो उस उस टेप जो चिपकाई जाती है उसके नीचे वाले भाग को डाइल्यूट नहीं होने देती है, बाकी भाग डाइल्यूट हो जाते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं इचिंग, यानी कि अनावश्यक भाग को हटाना क्या कहलाएगा, इचिंग कहलाएगा। तो उससे अनावश्यक जो भी कॉपर का भाग होगा उसको हटा दिया जाएगा, ये कहलाएगा वहां पर इचिंग। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। लिसाजू पैटर्न कैसे बनते हैं, मैंने पहले ही बताया गया था। लिसाजू पैटर्न बनते हैं जब दो ऐसे इनपुट दे दिया जाए, दो साइन तरंग खींचकर जो एक दूसरे के समकोण पर होती है, जब दो, दोनों एक दूसरे के समकोण पर होती है तो ये सर्कल बनता है। जरूरी नहीं होती है समकोण पर हो, कम ज्यादा फेज पर भी होती है, 45 डिग्री पर भी हो बन जाती है, सब पर बनती है, ये भी बनती है, 30 डिग्री बनती है, 60 डिग्री बनती है, 90 डिग्री बनती है, सेम फेज की बनती है, सारे बनते हैं, सब कैसे अलग अलग। तो दो लाइन तरंग खींचकर जो एक दूसरे के समकोण पर होती है, समकोण जरूरी नहीं होता, एक ही अक्ष पर वर्गीय तरंग है, दो जैव तरंगों का चित्रण एक अक्ष पर, एक अक्ष नहीं दोनों अक्ष पर है, विभिन्न अक्षों पर दो वर्गीय तरंगों का चित्रण नहीं, दो साइन तरंग खींचकर जो एक दूसरे के साथ में कुछ फेज अंतराल पर होती है उससे बनती है। क्लियर है? अगला सवाल, पैटर्न की विशेषता जो सीआरटी स्क्रीन पर दिखाई देती है, जब साइनुसोइडल वोल्टेज एक साथ क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर प्लेटों पर लागू होते हैं, एक साथ क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों प्लेट पर लागू होता है तो उन्हें क्या कहते हैं? लिसाजू पैटर्न कहेंगे ना। साइनुसोइडल वोल्टेज जो एक साथ क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों पर लागू होंगे उसे क्या कहेंगे? लिसाजू पैटर्न। चरण, आंग, रंग पैटर्न ये तो होते ही नहीं, नाम ही, ये नाम ही नहीं है, ये कहीं नाम ही नहीं है, नाम ही एक ही आप CRO पढ़ोगे लिसाजू पैटर्न, और पैटर्न का नाम ही नहीं कोई। तो यहाँ पर क्या होता है, सीआरटी स्क्रीन पर जो दिखाई देती है साइनुसोइडल वोल्टेज के साथ होती है, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर में हमारे पास सिग्नल आता है, वहां से लिसाजस पैटर्न बनते हैं। लिसाजस पैटर्न कई प्रकार बन जाते हैं, ये भी इतना सा कह के भी लिसाजस पैटर्न बन जाता है, ये भी लिसाजस पैटर्न के अंतर्गत आ जाता है। मतलब दो ऐसे देने के बाद में किसी प्रकार से लिसाजस पैटर्न का निर्माण किया जा सकता है। आप चाहो तो, तो इलिप्टिकल भी बना दोगे, आप चाहो तो ये भी बना दोगे, सर्कल भी बनाते, ये सब लिसाजस पैटर्न का हिस्सा होता है। परिवर्तित आवर्ती ड्राइव यानी variable frequency drive, VFD, variable frequency drive का आउटपुट तरंग रूप क्या है? वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव का आउटपुट तरंग क्या है? शुद्ध ज्यावक्रीय, वर्गाकार भी नहीं है, स्पंद विस्तार मॉड्यूलित ज्यावक्रीय, बिल्कुल ये ठीक है, यानी कि हमारे पास एक इंपल्स निकलती है जो कि मॉड्यूलेटेड ज्यावक्रीय तरंग है, संकर्कित ज्यावक्रीय तरंग नहीं होती है।
इंपल्स निकलकर एक मॉड्यूलेटेड ज्यावक्रीय तरंग का निर्माण हमारे यहाँ पर होता है इसमें। तो ये किसके द्वारा होता है? परिवर्तित आवर्ती ड्राइव यानी कि वीएफडी के द्वारा इसका होता है, जो स्पंद विस्तार मॉड्यूलेट ज्यावक्रीय, ये इस प्रकार का निर्माण है इसका। अब देखो मैंने विड्थ बढ़ा दी, विस्तार कभी विड्थ घट जाएगी, ये सिग्नल पर ये डिपेंड करे, विड्थ नहीं विड्थ परिवर्तन होगी इसकी, तो ये विड्थ परिवर्तन होना का मेन है। हाइट परिवर्तन हो या नहीं हो ये भी जरूरी नहीं है। और, और एक नियम ध्यान रखना, इसका हाइट परिवर्तन होना भी जरूरी है, लेकिन विड्थ परिवर्तन होना जरूरी है। तो स्पंद विस्तार मॉड्यूलेटेड ज्यावक्रीय तरंग होती है, ठीक है ना। P W M pulse width modulation, P W M क्या होता है? पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन, इस टेक्निक को ये कहते हैं। आप कहोगे नए नए नाम सुन रहे हैं, ओहो। V L S I I C में क्या हो सकते हैं? वी एल एस आई जो आई सी होती है उसके अंतर्गत क्या होते हैं? हमारे पास देखो कि इस आईसी में निर्माण में देखो कि एक होता है एच एस I, S S I होता है जो कि बहुत ही स्मॉल होता है, यानी स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन। VLSI होता है very large scale integration integrated chip. SSI होता है उसमें केवल एक गेट या उससे थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, एक गेट तो मिनिमम होता है। जब एक गेट से ज्यादा वाला कहा जाए तो मैं कहूंगा वो क्या हो जाएगा मेरे पास एसएसआई हो जाएगा। अब देखो कि दूसरा होता है हमारे पास एमएसआई। यहां पर एमएसआई पूछा जाता है तो मैं 100 गेट तक, क्योंकि 10 से तो ज्यादा होना चाहिए, 10 से ज्यादा एमएसआई होता है, 10 से ज्यादा 100 तक मैं क्या कह दूंगा, एमएसआई कह दूंगा। जब 100 से ज्यादा कहना होता है तो ये मेरे पास क्या होगा, एलएसआई हो जाएगा। 100 गेट से ज्यादा तो क्या हो जाएगा, एलएसआई। 1000 गेट तक भी मैं कहूंगा तो एलएसआई है, लेकिन जब 1000 गेट से ज्यादा कहेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, वीएलएसआई, वीएलएसआई। और ये अल्ट सुपर या ultra high small scale integration हो जाएगा। सर आप दो सवालों में काफी चर्चित हैं, हम तो सब में चर्चित हैं भाई। <laughs> लंकापति रावण। चलो ओके, सीआरटी में फेस प्लेट की किससे कोटिंग होती है? सीआरटी में फेस प्लेट की कोटिंग किससे होती है? मैंने पहले ही बता दिया था, करवा दिया था, फॉस्फोरस की कोटिंग किसकी होती है? फॉस्फोरस की। सर विद्युत विभाग में जो भर्ती है उसमें iti वालों को पोस्ट नहीं किया, उसकी भर्ती अलग आती है भाई, उसकी पोस्ट अलग आती है।
IC seven four seven six अन्यथा किसके रूप में जाना जाता है? IC seven four seven six को किसके रूप में जाना जाता है? D flip flop, R S flip flop, J K flip flop, multiplexer. ये जे के फ्लिप फ्लॉप होता है जो IC seven four seven six होता है जे के फ्लिप फ्लॉप। यदि आर एस या एस आर फ्लिप फ्लॉप कहते हैं ना, तो ये हमारे पास हो जाता है IC seven four double zero. ये सेवन फोर जीरो जीरो होती है, वो हमारे पास एस आर के हो या आर एस के हो, एक ही बात होती है। और डी होती है तो वो सेम के सेम सेवन फोर सेवन फोर है, सेवन फोर सेवन फोर IC होती है, वो डी फ्लिप फ्लॉप को होती है। और मल्टीप्लेक्सर के लिए नहीं, एक जो टी फ्लिप फ्लॉप होती है वो सेवन फोर थ्री टू इस प्रकार की आई थिंक होती है। और मल्टीप्लेक्सर के लिए होती है seven four one five one IC, ये पांच डिजिट की होती है। मल्टीप्लेक्सर जो होता है ना, ये यूनिवर्सल है। क्या है? यूनिवर्सल है। आईसी के नाम आपको याद रखने होते हैं, ये ध्यान रखना। क्लियर है? अगर किसी आईसी में लगातार चार इनपुट लगाए जाते हैं तो इसकी पहचान होगी, चार फैन इन होगी। चार इनपुट है तो क्या कहोगे, चार फैन इन ही कहोगे, तो फैन इन कितने हो जाएंगे? चार। चार आउटपुट होते हैं तो फैन और चार कह देते हैं, इनपुट चार है तो फैन इन चार हो जाएंगे। ठीक है, अगला, एक bi directional universal shift register बनाने के लिए कौन सी आईसी का प्रयोग किया जाता है? Bi directional universal shift register बनाने के लिए ये तो आईसी का नाम आपको याद ही रखना पड़ेगा, seven four one nine four IC है, इसका प्रयोग किया जाना पड़ेगा जो bi directional universal shift register के लिए काम में ली जाएगी, नाम याद रखना पड़ेगा। क्लियर है? अगला सवाल अट्ठाईसवां, ध्यान से देखिएगा आप। PCB पर घटक की वर्टिकल माउंटिंग को विशिष्ट मामलों में प्राथमिकता दी जाती है। कौन से विशिष्ट मामलों में प्राथमिकता दी जाती है? जहां रिक्त स्थान कम है और कम स्थिर है, या रिक्त स्थान अधिक है और कम स्थिर है, या क्षेत्र सीमित है, या नाम मात्र में सीमा है, या रिक्त स्थान अधिक है अधिक स्थिर है, क्या करोगे बताओ भाई? PCB पर घटक की वर्टिकल माउंटिंग को विशिष्ट मामलों में प्राथमिकता कुछ कंडी-, किस कंडीशन दी जाएगी? रिक्त स्थान सीमित है, कम स्थिर है, क्षेत्र सीमित है और मात्रा में भी मात्रा में सीमित सीमाएं हैं, तो यहीं पर दी जाएगी भाई वर्टिकल माउंटिंग। जहां पर लिमिटेड क्षेत्र है और मात्रा में भी क्या है, सीमाएं हैं, वह वर्टिकल माउंटिंग की जाएगी, हॉरिजॉन्टल माउंटिंग नहीं की जाएगी। जहां क्षेत्र अधिक होता है वहां हॉरिजॉन्टल माउंटिंग होता है, जहां क्षेत्र कम होता है वहां वर्टिकल माउंटिंग होता है। सी ऑप्शन करेक्ट होगा।
अगला आपके सामने सवाल है, PCB की साइड जिस पर घटक लगे होते हैं उसे किस के रूप में संदर्भित किया जाता है? PCB की वो साइड जिसमें घटक लगे होते हैं उसे क्या कहते हैं? कॉपर साइड, शोल्डर साइड, घटक side, track side, reverse side, घटक साइड। जिसमें घटक यानी एलिमेंट्स लगे होते हैं उसे हम कहते हैं एलिमेंट साइड कहते हैं, घटक साइड कहेंगे PCB की, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स और टेस्ट सर्किट डिजाइनों के अस्थायी प्रोटोटाइप के लिए निम्न में से कौन सा सोल्डर लेस डिवाइस है? बताइए इनमें से कौन सा है जो सोल्डर लेस डिवाइस है? Lug board, printed circuit board, bread board, eyelet board या टूरेंट बोर्ड, बताइए कौन सा है? तो आप कहोगे ये ब्रेड बोर्ड होगा। कौन सा होगा? Bread board. इलेक्ट्रॉनिक्स और टेस्ट सर्किट डिजाइनों के अस्थायी प्रोटोटाइप के लिए कौन सा सोल्डर लेस डिवाइस है? ब्रेड बोर्ड है, जो यहाँ पर सोल्डर लेस डिवाइस है। वो जो इसको इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोटोटाइप के लिए इसका उपयोग किया जाता है, आप जानते हैं होंगे, यह अस्थायी प्रोटोटाइप होता है जो सर्किट के डिजाइन में काम में लिया जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित उपसाधनों कौन सा पैनल बोर्ड में होता है? यदि आप PCB के अंतर्गत पैनल बोर्ड्स वगैरह सब बनाए जाते हैं तो पैनल बोर्ड में क्या होता है? Switch gear, shaft, motor coupling, switch gear प्रणाली काम में ली जाती है। पैनल बोर्ड में स्विच गियर प्रणाली को प्रयोग में लिया जाता है, ये ध्यान रखना। तो आपको सर अब टप टप आगे सवाल है, कुछ थोड़े से आए, मैंने को लास्ट में सवाल हटके होते हैं थोड़े से। कंप्यूटर घटकों को एक दूसरे से कौन सी पतली परतों द्वारा पृथक किया जाता है? कंप्यूटर में जो एलिमेंट्स लगे होते हैं उसमें किसके द्वारा एक दूसरे को अलग किया जाता है? माइका के द्वारा। एम्पायर क्लॉथ वाइंडिंग में काम में ली जाएगी। यहाँ पर घटकों को अलग अलग करने के लिए किसको प्रयोग लोगे? माइका का प्रयोग लोगे। कुछ अलग होता है सब। मुख्य पैनल बोर्ड में सभी उपसंसाधक धातु अंश को प्रभावी रूप से जोड़ने के लिए किस बॉन्डिंग का उपयोग किया जाता है? प्रभावी रूप से जोड़ना है तो कौन सा बॉन्डिंग करोगे? Phase bonding, cement bonding, neutral bonding, earthing bonding. मुख्य पैनल बोर्ड के सभी उपसाधक धातु अंश को प्रभावी रूप से जोड़ने के लिए किस बॉन्डिंग का उपयोग करोगे? तो आप कहोगे इसके लिए हम अर्थिंग बॉन्डिंग का उपयोग करेंगे। कौन सी बॉन्डिंग करेंगे? अर्थिंग बॉन्डिंग का उपयोग किया जाएगा। क्लियर है? ओके, अगला सवाल है, डायोड, ट्रांजिस्टर और एकीकृत परिपथ के चिप निम्नलिखित में से किसके बनाए जाते हैं? डायोड, ट्रांजिस्टर और एकीकृत परिपथ के चिप निम्नलिखित में से किसके बनाए जाते हैं? तो डायोड, ट्रांजिस्टर और एकीकृत चिप आईसी के चिप हैं, सब सिलिकॉन के ही बनाए जाते हैं, सब अर्धचालक होते हैं। किसके बनाए जाएंगे? सिलिकॉन के बनाए जाएंगे। क्लियर? ये सब आसान।
अब तो आसान सवाल हो गए। लेच सर्किट क्या होता है? मैंने जब डिजिटल में पढ़ाता हूं मैं बताता हूं, दो चीजें होती है, एक फ्लिप फ्लॉप होता है, दूसरा होता है लेच। जो लेच होता है वो लेवल ट्रिगरिंग होती है, फ्लिप फ्लॉप होता है ना वो एज ट्रिगरिंग होती है। फ्लिप फ्लॉप को भी पूछ ले तो क्या कहोगे, एज ट्रिगरिंग होती है, लेच होती है वो लेवल ट्रिगरिंग होती है। और ये ट्रिगरिंग यहां पर हम लेच और फ्लिप फ्लॉप कहीं पर भी होती नहीं है। अगला सवाल, एक ट्रिपल फाइव टाइमर सर्किट है, इसमें तुलनित्र का कार्य क्या होता है ये बताइए भाई। निर्गत विभव के आंतरिक विभव विभक्त कारक से तुलना करना या आगत विभव के आंतरिक विभव से विभक्त कारक से तुलना करना। इनपुट वोल्टेज को आंतरिक वोल्टेज डाइवर्सिटी से तुलना करना होता है। बी ऑप्शन ट्रिपल फाइव टाइमर, जिसमें तीन पांच ओम की प्रतिरोध लगे होते हैं, इसलिए ट्रिपल फाइव नाम दिया गया है। तो ये ट्रिपल फोर टाइमर आईसी इसके लिए निर्माण किया जाता है। और थर्टी सिक्स क्वेश्चन है क्या कि थर्टी सेवन है? थर्टी सिक्स है, समाप्त हो गए, बहुत बढ़िया। चलो सब सवाल हो गए, अच्छी बात है, आपने सारे पढ़ लिए। एक क्लास और होगी जो कि शुक्रवार को होगी, इसकी class Jaipur live class date क्या है? लाइव बैच में एडमिशन आप कहोगे तो फोन पे वो भी सहायता प्रदान कर देंगे, अभी चल रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी एडमिशन उसमें बंद होने वाला है। अभी जो इंडियन नेवी का है उनका बैच का ध्यान रखना भाई, इंडियन नेवी का बैच है जो कि पोस्ट कौन सी है, ट्रेड्समैन पोस्ट है, ट्रेड्समैन पोस्ट है, क्लियर। इसका बैच अभी नए स्टार्ट हैं, आज से स्टार्ट होंगे इवनिंग से, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, धन्यवाद, थैंक यू.